Welcome back to Sarda's kitchen. आज हम patta gobi से एक healthy और tasty नाश्ता बनाएँगे। ऐसे तो patta gobi से बहुत कम रेसिपीज़ बनती है, लेकिन आज हम इसी patta gobi से गुजराती स्पेशल handvo बनाएँगे। इसके साथ हम एक चटनी भी बनाएँगे। ये चटनी आप उत्तपा डोसा या पराठे के साथ भी खा सकते हैं। इसके लिए हम एक बाउल में दो Cup sooji ले लेंगे, हाफ Cup Yogurt उसमें ऐड करेंगे और एक ग्लास पानी डाल के ये बैटर मिक्स करके हम सात से आठ घंटे भिगो के रखेंगे। आप sooji बड़ी या छोटी कोई भी ले सकते हैं। सबसे पहले हम चटनी बनाएँगे, उसके लिए सूखा नारियल दो टेबलस्पून ले लेंगे, फुटाने की दाल दो टेबलस्पून, भुनी हुई मूंगफली दो टेबलस्पून ले लेंगे। ये ड्राई इंग्रेडिएंट हम मिक्सी से पीस लेंगे। फिर हम इसमें गीले इंग्रेडिएंट यानी कि तीन चार हरी मिर्ची कट करके ऐड कर देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर देंगे। फिर हम इसमें दो टेबलस्पून Yogurt यानी कि दही भी ऐड करेंगे, एक टीस्पून नींबू का रस ऐड करेंगे। अगर आपके पास दही नहीं है तो नींबू का रस ज़्यादा डाल सकते हैं। स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे, एक टीस्पून जीरा ऐड कर देंगे और थोड़ा पानी डाल के मिक्सी से इसे अच्छा पीस लेंगे। पीसने के बाद इसे हम बाउल में निकाल लेंगे। सात से आठ घंटे भिगोए वाला बैटर ले लेंगे और उसमें स्वादानुसार नमक ऐड कर देंगे। सात से आठ हरी मिर्ची पीस के उसे भी डाल देंगे। हरा धनिया दो टेबलस्पून ऐड करेंगे। इसमें थोड़ा गर्म पानी ऐड करके ये बैटर हम तैयार कर लेंगे। फिर हम इसको और चटनी को दोनों को तड़का दे देंगे। इसके लिए पैन में हम दो से तीन टेबलस्पून तेल गरम करेंगे, डेढ़ टेबलस्पून जीरा ऐड कर देंगे, डेढ़ टेबलस्पून राई ऐड करेंगे, सात आठ करी लीव्स कट करके ऐड कर देंगे, तीन चार लाल मिर्ची भी कट करके डाल देंगे। और ये तड़का अच्छा आने के बाद इसमें से हाफ तड़का मैं sooji के बैटर में ऐड कर दूंगी। हाफ तड़का हम फिर से गैस पे रखेंगे। एक टेबलस्पून चना दाल ऐड कर देंगे, एक टेबलस्पून उड़द दाल ऐड कर देंगे। इसे थोड़ा ब्राउन होने देंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा हींग ऐड कर देंगे और ये तड़का हम चटनी के ऊपर डाल देंगे। चटनी रेडी है। अब हम sooji का बैटर ले लेंगे और उसमें हाफ Cup patta gobi ऐड करेंगे। इसके लिए मैं patta gobi लंबी लंबी और छोटी छोटी कट कर लूँगी और तब तक हम गैस पे डोसे का पैन गरम करने रखेंगे। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और तवा गरम होने के बाद अब हम इस तरह handvo बनाएंगे।
मीडियम गैस पे तीन से चार मिनट पकने देंगे। फिर थोड़ा सा तेल डालेंगे। उसके बाद चारों तरफ से चेक करके हम धीरे से इसे पलट देंगे। अब ये साइड को भी हम तीन मिनट सिकने देंगे। handvo थोड़ा मोटा होता है तो सिकने में डोसे से थोड़ी ज़्यादा देर लगती है। ये handvo तैयार है, हम इसे निकाल लेंगे। दो Cup sooji में आठ से नौ handvo आराम से बन जाएंगे। ये handvo आप इंस्टेंट भी बना सकते हैं, लेकिन हमने जो सात से आठ घंटे भिगो के रखा था उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। ये ऐसा healthy tasty pattagobi वाला नाश्ता बनाइए, खाइए और प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।